आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं मेफ्टाल पी और Meftal spas syrup के बारे में। दोनों में क्या डिफरेंस होते हैं, दोनों के क्या यूज़ हैं, दोनों के क्या side effects हो सकते हैं, इसके क्या dose रहती है, तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। और अगर आप चैनल पर नए हो तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, क्योंकि हमारे चैनल पर मेडिसिन रिलेटेड इंफॉर्मेशन मिलती रहती है। तो दोस्तों, मेफ्टाल पी और मेफ्टाल स्पास, इसमें जो Meftal p Syrup होती है उसका कंपोजिशन होता है मेफेनामिक एसिड, जो कि 100 mg रहता है पर 5 ml में। इसका यूज़ दर्द और बुखार की कंडीशन में किया जाता है। पेट दर्द में ये उतना काम नहीं करती है, नॉर्मल जो बॉडी पेन होता है और फीवर होता है उसमें ये अच्छा काम करती है। इसके side effects में बच्चे को उल्टी, दस्त जैसी कुछ शिकायत हो सकती है, पर ये side effects न के बराबर देखने को मिलते हैं। अब जान लेते हैं इसकी dose के बारे में। तो इसकी जो dose रहती है वो तीन साल से और छः साल के जो बच्चे रहते हैं उनमें पाँच एम एल सुबह और पाँच एम एल शाम को ये दी जाती है। अब जान लेते हैं मेफ्टाल स्पास के बारे में। तो इसका जो कंपोजिशन होता है वो होता है डाइसाइक्लोमिन, जो कि टेन एम जी में होता है, और सिमेथिकोन जो कि फोर्टी एम जी में होता है। ये आपको पर फाइव एम एल में मिल जाती है। इसमें स्पास से आप समझ सकते हो स्पासमोडिक, मतलब कि बच्चे में पेट की जो प्रॉब्लम है उसमें ये दी जाती है। जैसे कि बच्चे में, बच्चे की अगर पेट में दर्द हो रहा हो या कुछ खाने की वजह से बच्चे का पेट फूला हुआ सा लग रहा हो, उसकी वजह से बच्चे को डिस्कम्फर्ट सा फील हो रहा हो, तो इसमें इस सिरप का यूज़ किया जाता है। इसकी जो dose रहती है वो तीन साल से और पाँच से छः साल तक के जो बच्चे होते हैं उनमें पाँच एम एल सुबह और पाँच एम एल शाम को दी जाती है। ये वीडियो केवल इन्फॉर्मेशन के लिए बनाई गई है। कोई भी ट्रीटमेंट लेने से पहले डॉक्टर को अवश्य चेक करवाएं। Thank you दोस्तों।